नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे celiac disease के बारे में। Celiac disease क्या है, celiac disease क्यों होता है, celiac disease का मोड ऑफ एक्शन क्या है, celiac disease के सिम्टम और treatment क्या है, सारे के सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए बात करते हैं celiac disease कारण, कारण क्यों होता है, celiac disease क्यों होता है। Celiac disease सिंपल सी भाषा में, आम भाषा में कहे तो एक ऐसा कंडीशन होता है बॉडी के जहां पे ये बॉडी में एक ऑटो इम्यून रिस्पॉन्स, मतलब हमारे इम्यून सिस्टम का ही एक रिस्पॉन्स तैयार होता है खुद की ही गट, मतलब हमारे छोटी आंत और बड़ी आंत के खिलाफ, जब शरीर में एक प्रकार की प्रोटीन आता है जिसका नाम है gluten. अब gluten प्रोटीन कहाँ से आता है? gluten प्रोटीन आता है वे, बार्ले या फिर राई, मतलब जो हम मैदा खाते हैं वेट वहाँ पे होता है, उसके साथ साथ बार्ली में भी होता है राई। जिस प्रकार का जो मैदा वाला चीज़ें होता है, रिफाइंड फ्लावर, उसमें gluten पाए जाते हैं। आपको पता होगा कि मैदा जो आप खाते हो उसमें बहुत ज़्यादा gluten होता है, आटा में थोड़ा कम। यहाँ पे gluten free का जो ज़माना आप देखते हो, gluten free ये खाओ, gluten free वो खाओ। क्यों gluten free खाना चाहिए? क्योंकि gluten नेचुरली स्वाभाविक तौर, तौर पे एक ऐसा प्रोटीन है जो कभी कभार हमारे गट को इरिटेंट की तरह काम करता है। मतलब जब भी गट में वो जाए, स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत में वो जाए, डाइजेशन के बाद एब्जॉर्प्शन के टाइम पे, तो वो छोटी आंत को थोड़ा बहुत इरिटेट करता ही है। अगर ज़्यादा मात्रा में आप gluten ले लेते हो तो वो छोटी आंत को कुछ ज़्यादा इरिटेट करेगा, मगर फिर भी लोग उसको डाइजेस्ट कुछ हद तक कर लेते हैं। मगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस gluten को ठीक से डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। अब क्यों डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, इसके लिए दो थियोरी है। एक तो है जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, मतलब एक जीन जो नंबर है यहाँ पे H L A D Q two या फिर H L A D Q eight, ये दोनों जीन्स में एक प्रीडिस्पोजिशन होता है, एक चेंजेस, उसके कारण होता है कि उन लोगों में ये gluten डाइजेस्ट करने का क्षमता जो है कम हो जाता है। हालांकि वो एंजाइम्स जो है रिलीज करते हैं मगर ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो पाता। इसके कारण क्या होता है, उनमें gluten इनसेंसिटिविटी, मतलब जब भी gluten बॉडी में आ जाएगा तो उनका जो गट है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, जहाँ पे खाना डाइजेस्ट, मतलब हम खाने के बाद स्टोमक से होता है वो वहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद वहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, अंदर स्मॉल इंटेस्टाइन के दीवार में उंगली की तरह ऐसे प्रोजेक्शंस रहते हैं जिसको विली बोलते हैं, विली, ठीक है। तो वहाँ पे विली में क्या होता है, विली से ही ये डाइजेशन के बाद एब्जॉर्प्शन स्टार्ट होता है। वहाँ पे एब्जॉर्प्शन जो है बहुत कम हो जाता है। तो जब भी एब्जॉर्प्शन बहुत कम हो जाएगा तब क्या होता है, ऑटोमेटिकली जो gluten है वहाँ पे पड़ा रहेगा। gluten जब वहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में पड़ा रहेगा, वहाँ से लार्ज इंटेस्टाइन बड़ी आंत में आ जाएगा। बड़ी आंत में आने के बाद वो वहाँ पे भी इरिटेट करेगा उसको। तो इससे क्या होता है, ऑटोमेटिकली बॉडी में यहाँ पे gluten ज़्यादा होता है तो बॉडी, हमारा इम्यून सिस्टम भी यहाँ पे बौखला जाता है कि वो उसे मालूम नहीं है कि gluten जो है शरीर का हिस्सा है या फिर बाहर से आया है। तो देखिए ये बाहर से आया है और ये शरीर में ही पड़ा रहा है, शरीर इसको एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, ले नहीं पा रहा है, डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे चलो क्या करते हैं, इसको रिमूव करने की कोशिश करें। तो वहाँ पे ये इम्यूनिटी, जो हमारे इम्यून सिस्टम है, हमारे खुद की जो इम्यून सिस्टम, जो प्रतिरक्षा सिस्टम है, वो उसके खिलाफ लड़ता है। लड़ने के टाइम टिश्यू डैमेज करता है। किस एरिया के टिश्यू? स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत की, लार्ज इंटेस्टाइन बड़ी आंत की टिश्यू को वो डैमेज करता है, डैमेज पहुंचाता है, तो टिश्यू डिग्रेड करता है। इसके कारण होता है इन्फ्लामेशन, मतलब सूजन। सूजन में क्या होता है, उस जगह में स्वेलिंग होना, लाल हो जाना, जगह में हीट ज़्यादा पैदा होना, उसके साथ साथ आपको थोड़ा बहुत बुखार हो सकता है। और जब भी इन्फ्लामेशन आपकी आंत में हो, चाहे वो स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत में हो या फिर लार्ज इंटेस्टाइन बड़ी आंत में हो, आपको वो पता चल जाएगा। कैसे? अलग अलग सिम्टम से वो पता चल जाएगा। और ये इन्फ्लेमेशन ना एक दिन की नहीं है, आप gluten जब जब लोगे तो इन्फ्लेमेशन का रिस्पॉन्स होगा, उसको हम एक्यूट रिस्पॉन्स बोलेंगे, और वो एक्यूट रिस्पॉन्स धीरे धीरे तब्दील हो जाता है क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स में। तो क्रॉनिक का मतलब है बहुत दिनों से, बहुत महीनों से, सालों से वो चलता रहेगा। एक बार gluten ले लिया ज़्यादा मात्रा में तो उसके लिए आपको माने एक्यूट फेज आपका रहेगा कुछ एक हफ्ता दो हफ्ते तक। उसके बाद भी कभी कभार कुछ और खाने पीने की चीज़ में भी वो इम-, वो इम्पैक्ट आ सकता है, क्योंकि जब ऑटो इम्यून डिसऑर्डर स्टार्ट हो जाता है, जब इम्यून सिस्टम उसके खिलाफ लड़ना स्टार्ट कर देता है, तो छोटी मोटी चीज़ में भी वो इम्पैक्ट कर सकता है। तो डाइट बहुत वाइटल हो जाता है celiac disease में, और उसके लिए ही ये इम्पैक्ट सामने आता है। अब बात करते हैं celiac disease के सिम्टम के बारे में। देखो celiac disease के सिम्टम की बात करें तो यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम के सिम्टम्स आएगा। आपको डायरिया होगा, पेट में दर्द होगा, बहुत ज़्यादा दर्द होगा, एब्डोमिनल पेन, खाना खाने से पहले या फिर खाने के बाद, कुछ ऐसा गारंटी नहीं है, पेन दर्द हमेशा रहेगा। उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा गैस प्रोड्यूस होगा आपके जो इंटेस्टाइन है वहाँ पे ब्लोटिंग होगा, गुड़ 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 जैसा होना, बहुत ज़्यादा गैस प्रोड्यूस होगा। ये चार जो है प्राइमरी सिम्टम है gluten की। तो ये बहुत सारा कॉमन सिम्टम आता है लैक्टोज इंटॉलरेंस की भी। जिन लोगों में लैक्टोज इंटॉलरेंस पाए जाते हैं वो दूध या दूध रिलेटेड प्रोडक्ट्स अगर खाएंगे तो उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाते, उसमें भी गैस प्रोड्यूस होता है, ब्लोटिंग वगैरह होता है। यहाँ पे भी ये सारी चीज़ होंगी, मगर यहाँ पे विदाउट मिल्क, यहाँ पे gluten जब आता है तो। अब इसके अलावा कुछ नॉन डाइजेस्टिव सिम्टम, सिम्टम भी होगा, जैसे कि आपको सिर्फ और सिर्फ पेट में दर्द नहीं, आपको ऐसे, अ, जो टोटल हमारे पेल्विक एरिया होगा ओवरऑल दर्द रहेगा, ठीक है, कमर में भी आपको दर्द रहेगा, जॉइंट में भी आपको दर्द रहेगा, उसके साथ साथ स्किन में रैश हो सकता है, ठीक है, जिसको हम डर्माटाइटिस, अ, बोलते हैं, और से स्मॉल डॉट्स स्किन में रैश आ जाएगा। हेडेक हो सकता है, और न्यूरोलॉजिकल कुछ सिम्टम होता है जैसे कि peripheral neuropathy, mood swing, mood related disorders भी इसके साथ लिंक्ड है। बहुत हद तक हमारी ब्रेन और हमारे जो मेंटल हेल्थ है वो गट हेल्थ, पेट की हेल्थ के साथ रिलेटेड होता है। अगर ब्रेन ठीक से काम नहीं करेगा और सिग्नल नहीं देगा तो पेट ठीक से काम नहीं करेगा, इंटेस्टाइन ठीक से डाइजेशन में हेल्प नहीं कर पाएगा। इसीलिए कब होता है, जब फ्लाइट और फाइट रिस्पॉन्स होता है, लोग बहुत ही टेंस्ड हो जाता है, उनको ना क्रैम्पिंग होता है। बहुत से लोगों में आप शायद देखे होंगे घर में बहुत टेंशन की मोमेंट पे वो टॉयलेट जाते आते रहते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्रैम्पिंग ज़्यादा होता है, उनको बार बार टॉयलेट जाना पड़ता है। तो यहाँ पे ब्रेन के साथ लिंक्ड है। अगर आप स्ट्रेसफुल ज़िंदगी जीते हो, स्ट्रेस कंडीशन में रह रहे हो, मूड डिसऑर्डर्स के साथ ये डायरेक्टली लिंक है हंड्रेड परसेंट। अब बात करते हैं देखो treatment के बारे में। Celiac disease को ट्रीट करने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि जो प्रॉब्लम्स है वो celiac disease के चलते हैं। अगर celiac disease उसका प्रॉब्लम है तो ऑब्वियसली उसको फिक्स करने के लिए आपको gluten को अवॉइड करना पड़ेगा। जहाँ जहाँ gluten है वो सारे के सारे प्रोडक्ट्स को अवॉइड करना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई भी इसको समझ सकता है। आपको कोई भी रिफाइंड फ्लावर नहीं लेना है, रिफाइंड फ्लावर से बना हुआ कोई भी खाना आपको अवॉइड करना है, ठीक है। तो उसमें चाव आ गया, चाउमीन नूडल्स हो गया, उसमें केक हो गया, बिस्किट्स हो गया, मतलब बहुत सारी चीज़ आप देखेंगे। अगर फूड लिस्ट से निकाल दे सारे चीज़ों को तो आप किस जगह पे होंगे, आप कौन कौन सी खाना खाते हो जो रिफाइंड फ्लावर से बना हुआ होता है, सारे के सारे चीज़ों को हटा दो। और यहाँ पे आपको ये पूरा एलिमिनेट करना है, मतलब वीट जो गेहूँ नहीं, गेहूँ रिलेटेड कोई प्रोडक्ट नहीं लेना है, यहाँ पे बार्ली रिलेटेड नहीं लेना है, राई रिलेटेड नहीं, नहीं लेना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको चेक करना होता है एक, एक, एक फूड लिस्ट, एक, एक आप पेन एंड पेपर रख लो, डायरी रख लो, वहाँ पे लिख लेना कि कौन कौन सी खाना खाने के बाद आपको ये प्रोसेस ट्रिगर हो रहा है, क्या, क्योंकि आपको पता चल जाएगा जब भी gluten आता है तो वो ट्रिगर होता है। अब हो सकता है कि gluten के साथ साथ कुछ और तरीके के खाने में भी वो ट्रिगर होता है, तो आपको उसको लिख लेना कि कौन कौन से खाने से वो ट्रिगर हो रहा है, उसके बारे में जानकारी रख लेना। ओके, अपार्ट फ्रॉम that अगर ये चीज़ आप करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसके बाहर आ सकते हो। और उसके साथ साथ कुछ दवाई है, कुछ मेडिकेशंस हैं। अगर इन्फ्लेमेशन हो, सूजन ज़्यादा होता है आंत में अंदर, तो वहाँ पे उसको कम करने के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी दवा है। इम्यून सिस्टम को थोड़ा बहुत रेगुलेट करने के लिए भी कुछ ड्रग्स होते हैं, वो भी दिया जाएगा, डिपेंडिंग अपॉन आपकी कंडीशन क्या है उसके ऊपर डिपेंड करके दिया जाता है। दो प्रकार की दवा मैंने बता दिया। अपार्ट फ्रॉम that इसको और एक चीज़ किया जाता है जब भी हमको celiac disease होता है तो यहाँ पे टेस्ट करने के बाद कि कौन कौन सी खाने में celiac disease है उसको अवॉइड करना है। और रेगुलर गट हेल्थ आपको मेंटेन करना है। और गट को अगर हेल्दी रखना है तो आपको रेगुलर एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। छोटा मोटा एक्सरसाइज पंद्रह मिनट बीस मिनट, जीरो मिनट से ज़्यादा ही होता है पंद्रह मिनट, राइट। तो पंद्रह बीस मिनट, आधे घंटे, जितना टाइम आपके पास हो आप उतना एक्सरसाइज करो, फ्री हैंड करो। कोई वेट लिफ्टिंग नहीं बोल रहे, जिम ज्वाइन करने को नहीं बोल रहे, आप रेगुलर डे टू डे जो बॉडी है उसको इंपॉर्टेंट, उसको एक्सरसाइज करो, इन्वॉल्व करो। एक्सरसाइज करने से ब्लड सर्कुलेशन जो अच्छा होता है बॉडी में, और ब्रेन और गट की जो कनेक्शन है उसमें भी दिक्कतें कम पैदा होता है, तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके साथ साथ खाने में खा, खास ध्यान रखना है आपको, जिस तरीके का खाना आपको खाना चाहिए वो आपको डाइट चार्ट दिया जाएगा, बाद में मैं बता दूंगा एक वीडियो में। और उसके साथ साथ आपको और एक चीज़ करना होता है जहाँ पे आपको रेगुलर पानी ठीक ठीक अमाउंट पीना है, फाइबर ज़्यादा लेना होता है, और प्रोबायोटिक्स ठीक ठाक लेना हो, जो दही से आ जाता है। अगर लोकल जो कल्चर होता है दही, उसमें बहुत अच्छा प्रोबायोटिक मिलता है। लैक्टोबैसिलस जो है अलग अलग प्रकार के स्ट्रेन्स वहाँ पे मिल जाते हैं, अब उसको इस्तेमाल करें। अपार्ट फ्रॉम that, दही के अलावा अगर आप मेडिसिन्स, मेडिसिन्स में भी प्रिस्क्राइब किया जाता है, प्रोबायोटिक कैप्सूल्स फॉर्मेट में आता है, टैबलेट कैप्सूल्स में भी आता है, सैशे में आता है, लिक्विड फॉर्मेट में आता है, उसको आप इस्तेमाल करके देख सकते हो। मगर आ, मेरे हिसाब से बेहतर यही रहता है कि आप खाने को एडजस्ट करो, उसके साथ दही ऐड कर लो हर रोज़ थोड़ा बहुत, और ये दही जो है प्रॉपरली अगर घर पे बना सकते हो तो अच्छा है। मैं अलग से इसके लिए actually I am researching on this field कि एक अच्छा प्रोबायोटिक बनाया जाए, प्रोबायोटिक कर्ड दही बनाया जाए घर पे, उसका रेसिपी क्या होना चाहिए, कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में डिटेल मैंने वीडियो बनाऊंगा बाद में, काम चल रहा है अभी, उसके ऊपर भी मैं वीडियो दे दूंगा, आप देख लेना किस हिसाब से होता है। तो इसको अगर फॉलो करेंगे तो कोई भी प्रकार के inflammatory gut related inflammatory disorder को आप काबू पा सकते हो। मैंने खुद आईबीएस मुझ में था, इरिटेबल इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, और मैंने खुद तकरीबन आठ नौ साल उसके बाद लड़ने के बाद मैंने एक ठीक ठाक उपाय निकाला जिससे कि मैं उससे बाहर आ सकता हूँ। I have been out of that since last three years. तो यहाँ पे मुझे मालूम है क्या करना है, क्या नहीं करना है, किस हिसाब से करना है, किस हिसाब से नहीं करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके माइंडसेट, आप कर सकते हो, ठीक है। So that's all about celiac disease, celiac disease related issues. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.